आज का क्लास बहुत ही खास और यूनिक होने वाला है। आज हम पढ़ेंगे बीटीसी मैथ, जो कि यहाँ पे चैप्टर लिया गया है आठ, और इस चैप्टर आठ में चैप्टर का नाम है त्रिकोणमिति। और यहाँ पे देखेंगे त्रिकोणमिति में त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं और त्रिकोणमितीय अनुपात का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, बस इन्हीं सब के बारे में बताया गया। और यहाँ पे त्रिकोणमितीय अनुपात का सूत्र भी बताया जाएगा। चलिए ठीक है, यहाँ पे बेसिक तरीका से हम बताने वाले हैं, एकदम जीरो लेवल से, मानिए कि सबसे आसान तरीका से, ठीक है। आप लोग को दावा है कि आप लोग को समझ में आएगा। चलिए देखते हैं बोर्ड की ओर। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बीटीसी मैथ है, अध्याय आठ, कहने का मतलब पाठ आठ है, और इसमें पाठ आठ में त्रिकोणमिति है, जिसका इंग्लिश होता है त्रिकोणोमेट्री। यहाँ पे अध्याय आठ में त्रिकोणमिति है, जिसका इंग्लिश होता है त्रिगोनोमेट्री। चलिए हम जानते हैं कि त्रिकोणमिति का उत्पत्ति कहाँ से हुआ है, ठीक ना जी। तो त्रिकोणमिति का उत्पत्ति ग्रीक शब्द, ग्रीक शब्द, ग्रीक शब्द त्रि, त्रि, दूसरा में है गौन, तीसरा में है मेट्रॉन। ध्यान दीजिएगा, यहां पे त्रिकोणमिति का जो उत्पत्ति है इन्हीं तीन ग्रीक शब्दों से हुआ है, ठीक है। कहने का मतलब त्रिकोणमिति का उत्पत्ति ग्रीक शब्द त्रि, गौन और मेट्रोन, यही ग्रीक शब्द जो तीन हैं, त्रि, गौन, मेट्रो, इन्हीं तीन ग्रीक शब्दों से त्रिकोणमिति का उत्पत्ति हुआ है। समझ में आ गया होगा। चलिए अब यहाँ पे, यहाँ पे अब हम बताने वाले हैं कि त्रिकोणमिति किसे कहते हैं, ठीक है। त्रिकोणमिति आखिर है क्या। चलिए तो यहां पे पहले लिखते हैं त्रिकोणमिति, ध्यान दीजिएगा, त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति। चलिए तो देखो, तो यहां से त्रि को अगर हम लेते हैं तो इसका हिंदी अर्थ होता है तीन, तीन, और यहां पे कोण को यदि हम लेते हैं तो कोण का हिंदी अर्थ होता है कोण, कोण का हिंदी अर्थ कोण ना होगा जी। और यहां पे देख लो, मिति का अगर हम हिंदी अर्थ लेते हैं तो इसका हिंदी अर्थ हो जाएगा माप। अच्छा है, मापना अपने भाषा में नापना कहते हैं हम लोग, नहीं, लेकिन नापना नहीं लिखना है, जब भी लिखना है मापना नहीं तो माप, ठीक है। तो देखो तीन कोण माप, तो तीन कोण माप को अगर हम सही से शुद्ध हिंदी वाक्य बनाएं तो हो सकता है तीनों कोणों की माप, हो सकता है कि नहीं। यहां पे तीन कोण माप अगर इसको हम शुद्ध हिंदी वाक्य में बदलें, कहें, तो इस यह हो जाएगा तीनों कोणों की माप। तो क्या हम ऐसे नहीं कह सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों की माप को क्या कहते हैं, त्रिकोणमिति कहते हैं, करेक्ट? कोई दिक्कत? त्रिभुज के तीनों कोणों की माप को क्या कहते हैं? त्रिकोणमिति कहते हैं। क्या अब इससे और भी आसान विधि से बताया जाए, बताया जाए नहीं ना, काफी है, समझ में आ गया होगा। चलिए बस त्रिकोणमिति का आपका जो इंट्रोडक्शन है बस यही इतना ही काफी है, ठीक है। अब हम ले चलते हैं आप लोग की ओर आगे। अब क्या ले जाएंगे? आगे की ओर। अब देखते हैं कि त्रिकोणमिति में क्या क्या होते हैं। चलिए इतना तो समझ में आ गया होगा, नहीं कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं। चलिए अब यहां पे त्रिकोणमिति से एक खंड फूटेगा, एक खंड आएगा, ठीक ना, एक भाग उत्पन्न होगा। तो त्रिकोणमिति से एक भाग उत्पन्न होता है, इस भाग का नाम है त्रिकोणमितीय अनुपात। इस भाग का नाम है त्रिकोणमितीय अनुपात, त्रिकोणमितीय अनुपात। इसका इंग्लिश लिख देते हैं, होता है त्रिगोनोमेट्रिकल रेशियो। ध्यान दीजिए, यहां पे, यहां पे त्रिकोणमिति से एक भाग उत्पन्न हुआ, त्रिकोणमिति का एक खंड आया यहां पे, उस खंड का नाम है त्रिकोणमितीय अनुपात। अब यहां जो त्रिकोणमिति से एक भाग फूट के आया, इसका नाम है त्रिकोणमितीय अनुपात। तो पूरा खेल इसी त्रिकोणमितीय अनुपात पर निर्भर है। यहां पे अध्याय आठ में त्रिकोणमिति में जितना भी खेल है, कहने का मतलब जितना भी क्वेश्चन है, सब त्रिकोणमितीय अनुपात पर आधारित है। पूरा क्वेश्चन त्रिकोणमिति में बाबू, पूरा क्वेश्चन, जो भी नियम, पूरा क्वेश्चन, जो भी सूत्र वगैरह है, सब त्रिकोणमितीय अनुपात पर निर्भर है। सब इसी से होगा, सब त्रिकोणमितीय अनुपात से यह पूरा खेल खत्म हो जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब हमारा यह है बाबू कि यहाँ पे आप लोग के सामने त्रिकोणमिति से एक भाग उत्पन्न हुआ, इस भाग का नाम है त्रिकोणमितीय अनुपात। इस त्रिकोणमितीय अनुपात से यह पूरा चैप्टर त्रिकोणमिति इंड हो जाएगा, कहने का मतलब समाप्त हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा हम क्या कहना चाहते हैं। चलिए अब यहां पे हम समझेंगे, यहां पे समझेंगे कि त्रिकोणमितीय अनुपात किसे कहते हैं, आखिर त्रिकोणमितीय अनुपात होगा, होता क्या है। तो त्रिकोणमितीय अनुपात सुनिए ध्यान से, ध्यानपूर्वक सुनिए क्या होता है। तो त्रिभुज के न्यून कोणों के माध्यम से त्रिभुज के भुजाओं को अनुपात में करना ही त्रिकोणमितीय अनुपात कहलाता है। रिपीट करते हैं, त्रिभुज के न्यून कोणों के माध्यम से ही त्रिभुज के भुजाओं को ज्ञात करना ही या चाहे मापना ही क्या कहलाता है, त्रिकोणमितीय अनुपात कहलाता है। समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है बाबू इसमें, अब क्या होता है, अब त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं उसको जानना बहुत जरूरी है। त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं उसको जानना बहुत जरूरी है। तो त्रिकोणमितीय अनुपात बाबू छह होते हैं। कौन कौन, तो चलिए आइए यहां पे हम बता रहे हैं। यहां पे स्टार में हम लिखते हैं पॉइंट वन वन लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे त्रिकोणमिति में, त्रिकोणमिति में त्रिकोणमितीय अनुपात छह होते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहां पे लिखे हैं पॉइंट वन में स्टार करके त्रिकोणमिति में त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं, छह होते हैं। तो कौन कौन, आइए यहां पे हम बता रहे हैं। देखिए एक में, एक में त्रिकोणमितीय अनुपात होता है, ध्यान दीजिए हम ऐसे खा काम करके लिख देते हैं। एक में होता है साइन थीटा, दो में होता है कॉस थीटा, तीन में होता है tan थीटा, चार में होता है कॉट थीटा, पांच में होता है सेक थीटा, छह में होता है कोसेक थीटा। ध्यान दीजिएगा कोसेक थीटा। चलिए यहाँ पे त्रिकोणमितीय अनुपात छह होते हैं जो निकल के आ चुका है। यहाँ पे पहला त्रिकोणमितीय अनुपात साइन थीटा, दूसरा त्रिकोणमितीय अनुपात कॉस थीटा, कॉस थीटा, यहाँ पे तीसरा त्रिकोणमितीय अनुपात tan थीटा, चौथा त्रिकोणमितीय अनुपात कॉट थीटा, पांचवा त्रिकोणमितीय अनुपात सेक थीटा और छठा त्रिकोणमितीय अनुपात कोसेक थीटा। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे थीटा तो थीटा को क्यों लिए, लेते हैं, यहाँ पे छह त्रिकोणमितीय अनुपात में थीटा क्यों लेते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ पे थीटा क्यों लिया गया है, यहाँ पे थीटा क्यों लिया गया है बाबू? अगर यहाँ पे साइन में से अगर थीटा निकाल दे, कहने का मतलब साइन में से, साइन में से बाबू थीटा को अगर हम अलग कर दे, अलग कर दे, थीटा को हम अलग कर दे तो साइन भर बच जा रहा है। क्या बच रहा है? साइन भर। ध्यान दीजिए बाबू, अगर हम साइन थीटा में से थीटा को हम अगर निकाल दें, थीटा को न लें, मान लीजिए थीटा को न लें, तो बाबू साइन थीटा का कोई मतलब नहीं होता है, साइन थीटा का कोई मतलब नहीं, साइन थीटा का कोई अर्थ नहीं होगा, तो अब तो यह बेकार हो जाएगा। कहने का मतलब बाबू, अगर साइन थीटा में से थीटा को अगर हम निकाल दे तो साइन का कोई वैल्यू नहीं होता है, साइन का कोई मतलब ही नहीं होता है, साइन बेकार हो जाएगा। तो इसीलिए बाबू, इसीलिए, इसीलिए साइन में साइन थीटा को लगा देते हैं, तो इसका अर्थ निकलने लगता है, इसका कोई मतलब बन जाता है। समझ में आया? चलिए रिपीट करें। देखो साइन थीटा में से अगर हम थीटा को निकाल दे, देखो साइन थीटा में से क्या किए, थीटा को निकाल दे, कहने का मतलब थीटा अगर साइन में न लिखे तो साइन थीटा का कोई मतलब नहीं, यह बेकार हो जाएगा, इसका कोई वैल्यू नहीं होगा। तो इसीलिए इसका वैल्यू लाने के लिए, इसका कोई मतलब हो साइन का, तो इसीलिए हम साइन थीटा को लगा देते हैं, तो आपका साइन थीटा का एक मतलब निकल जाता है, इसका कोई वैल्यू होता है। समझ में आया? अब ध्यान दीजिएगा, अगर यहां पे साइन है, साइन थीटा, तो क्या इसको हम ऐसे कर सकते हैं, साइन और गुने थीटा, ऐसे कर सकते हैं? नहीं, ऐसे नहीं लिख सकते हैं, ऐसे नहीं लिख सकते हैं। क्यों? आइए बताते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहां पे साइन और थीटा एक दूसरे में गुणा नहीं हो सकते हैं बाबू, यह गुणा नहीं होते हैं। अब आप कहिएगा कैसे सर, यहां पे साइन और यहां पे थीटा ना लेकर अगर यहां पे हम दो कर दे तो यहां पे गुना है, यहां पे गुना हो सकते हैं। या आप कहेंगे सर, आप कहेंगे यहां पे साइन और यहां पे हम ऐसे कर दे, यहां पे मान लीजिए दो ही कर दे चाहे पांच कर दे, तो क्या यह गुना है? तो नहीं। हाँ ध्यान दीजिएगा, अगर पांच अगर कोण न हो, अगर पांच कोण न हो तो गुना के रूप में है। आ चाहे बाबू ऐसे कर सकते हैं, मान लीजिए कर सकते हैं बीस, यहां पे साइन, बीस साइन, तो बीस साइन में गुना के रूप में है, यहां पे इसको ऐसे लिख सकते हैं बीस गुने साइन, ऐसे लिख सकते हैं साइन। यह हाँ यह सही है, यह सही माना जाएगा, लेकिन यह गलत माना जाएगा। ध्यान दीजिए, तो यहां पे समझिए, अब साइन में अगर यहां पे थीटा हो तो यह एक दूसरे में गुणनफल के रूप में नहीं हो सकते हैं, यह गुणा के रूप में नहीं हो सकते हैं। साइन गुने थीटा इसको नहीं ऐसे, इससे माने इस प्रकार साइन थीटा को साइन गुने थीटा नहीं लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पे जो थीटा है ना वह एक कोण है, यहां पे जो थीटा है वह एक कोण है, थीटा को कोण के रूप में लिया गया है, थीटा को किसके रूप में लिया गया है, कोण के रूप में। तो इसीलिए यहां पे साइन और थीटा गुणा के रूप में कभी नहीं हो सकते हैं, गुणा के रूप में कभी इसको कह नहीं सकते हैं, गुणा ये गुणनफल के रूप में यह दोनों नहीं हो सकते हैं। समझ में आया? देखो यहां जो भी थीटा लेंगे, ए लेंगे, बी लेंगे, सी लेंगे, कोई भी अंग्रेजी अक्षर यहां पे गुणा के रूप में लेंगे बाबू, आज चाहे बाबू अल्फा बीटा गामा, यह तीनों भी लेंगे यहां पे साइन में, यहां पे लेंगे कोण के रूप में, तो बाबू वह दोनों आपस में गुणनफल के रूप में कभी नहीं कहलाएंगे, गुणा के रूप में कभी नहीं कहलाएंगे, वह वह गुणा के रूप में कभी हो ही नहीं सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यह समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप यह नहीं समझेंगे तो आपका पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, हो जाएगा, क्योंकि इस पर क्वेश्चन बना के देता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
अब यहां पे अगर हम कह दें कि क्या साइन, साइन ए बराबर साइन गुने ए, यह हो सकता है? गलत, कभी नहीं, कभी नहीं, क्योंकि यहां पे जो ए है, अभी हम बतलाए थे कि अंग्रेजी के कोई भी अक्षर यहां पे अगर कोण के रूप में ले, अंग्रेजी के सभी अक्षर या चाहे कोई अक्षर यहां पे कोण के रूप में ले साइन में, तो वह गुणनफल के रूप में नहीं हो सकते हैं। यह सदा सत्य गलती होगा, यह बिल्कुल गलत माना जाएगा, गुणा के रूप में नहीं ले सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे केवल साइन में नहीं, यहाँ पे छह छह त्रिकोणमितीय अनुपात में अगर कोण के रूप में कोई अंग्रेजी अक्षर हो या चाहे अल्फा बीटा गामा हो, तो वह गुणा के रूप में नहीं होंगे, वह गुणनफल के रूप में नहीं होंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पे इसको ले लें कौसेक, यहाँ पे कौसेक अंग्रेजी अक्षर मान लीजिए यहाँ पे क्या ले लें, यहाँ पे बी ले लें, तो क्या यह दोनों गुणा के रूप में है? नहीं, यह दोनों गुणा के रूप में नहीं है। इसको हम कौसेक, कौसेक आ गुने बी कभी नहीं लिख सकते हैं, कभी नहीं लिख सकते हैं, गलत माना जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। ठीक है, कोई दिक्कत? छह त्रिकोणमितीय अनुपात में अगर गुणा के रूप में कोई भी अंग्रेजी अक्षर हो तो वह गुणा के रूप में नहीं हो सकते हैं, वह गुणन, गुणनफल के रूप में नहीं कहलाएंगे। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। कहने का मतलब यहां पे छह त्रिकोणमितीय, त्रिकोणमितीय अनुपात में, यहां पर छह त्रिकोणमितीय अनुपात में अगर अंग्रेजी का अक्षर कोण के रूप में हो, किसके रूप में? कोण के रूप में, तो वह एक दूसरे के गुणनफल के रूप में कभी नहीं कहलाएंगे, वह एक दूसरे के गुणा के रूप में कभी नहीं होंगे। कहने का मतलब अगर, अ, एक बात में कह दें तो वह गुणा के रूप में हो ही नहीं सकते हैं, एकदम गलत माना जाएगा। यह ध्यान देने वाला चीज है बाबू। आगे बढ़े, चलिए समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ते हैं। देखिए एक चीज, साइन, अब यहां पे ध्यान देने वाला बात है, मान लीजिए यहां पे अगर हम नोट में लिखे, इसको थोड़ा सा मिटा दें, इसको मिटा देते हैं, ध्यान दीजिएगा, टोटल हम मिटा देते पहले, देखो ध्यान दीजिएगा, साइन, साइन थीटा, ध्यान दीजिएगा, साइन थीटा का संक्षिप्त, संक्षिप्त रूप साइन थीटा होता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे लिखे हैं हम, मान लीजिए यहाँ पे नोट में इसको डालिए, इसको नोट में डालिए, बहुत जरूरी है, इसको नोट में लिखिए, नोट, इसको नोट में लिखिए, नोट। चलिए नोट में हमने किया कि साइन थीटा का संक्षिप्त रूप साइन थीटा होता है। कहने का मतलब देखो यह पूरा नाम हुआ, यहाँ पे पूरा नाम हुआ, ध्यान दीजिएगा, साइन थीटा का पूरा नाम यह हुआ। देख लो यहाँ पे एस आई एन, यहाँ पे ई है, तो यह बाबू पूरा नाम हो गया। और इस, इस पूरा नाम का संक्षिप्त नाम, कहने का मतलब शॉर्ट नाम साइन थीटा होता है। देखो यहाँ पे संक्षिप्त नाम में बाबू, संक्षिप्त नाम में ई छुप गया है, संक्षिप्त नाम में क्या छुपा है, ई छुप, छुप गया है। तो ध्यान देना, यहाँ पे साइन थीटा यह पूरा नाम कहलाएगा और इसका संक्षिप्त नाम, कहने का मतलब संक्षिप्त रूप साइन थीटा कहलाएगा। नहीं समझ में आया? देखो यहाँ पे मीनिंग, मीनिंग देखो, तो मीनिंग यहाँ पे मीनिंग देखो एस आई एन ई है, लेकिन यहाँ पे क्या है एस आई एन, यहाँ पे ई है नहीं ना, तो इसीलिए यह पूरा नाम कहलाएगा, यह पूरा नाम और यह संक्षिप्त नाम कहलाएगा। समझ में आया? चलो उसी प्रकार बाबू, उसी प्रकार कोसाइन, कोसाइन, कोसाइन थीटा का, चलिए ऐसे कर देते हैं, समझ जाइएगा यह क्या है का संक्षिप्त रूप, यह समझ जाइएगा। तो कोसाइन थीटा का संक्षिप्त रूप कॉस थीटा होता है। ध्यान दीजिएगा, बहुत बेसिक चीज है, शायद इसको कोई नहीं बताए, शायद इसको कोई नहीं बताता होगा, ठीक है ना। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बाबू हम चाहते हैं कि आप लोग त्रिकोणमिति में अच्छा हो, मैट्रिक परीक्षा में बढ़िया नंबर उठाए त्रिकोणमिति से आप लोग, ठीक है। चलिए देखो कोसाइन का संक्षिप्त रूप होता है कॉस थीटा, ध्यान दीजिएगा, यह मैट्रिक परीक्षा में पूछता है बाबू, पूछता तो पूछता है। अब हम ऐसे भी कर सकते हैं, कॉस थीटा का पूरा नाम, कॉस थीटा का पूरा नाम तो इसको बताएंगे, और इस कोसाइन थीटा का संक्षिप्त नाम तो हो जाएगा कॉस थीटा। समझ में आ गया होगा। चलिए तीसरा में अगर हम इसको ले लें टेंजेंट, टेंजेंट थीटा, तो टेंजेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है टेन थीटा, टेन थीटा, ध्यान देना है, समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ रहे हैं, अब समझ में आ गया होगा अब क्या क्या होता है। चलो कोटेंजेंट, कोटेंजेंट, कोटेंजेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है कॉट थीटा, कॉट थीटा। चलिए अब यहां पे सेकेंट, सेकेंट, सेकेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है सेक थीटा, सेक थीटा। यहां पे लास्ट है, लास्ट यहां पे तथा लि-, लि-, लिख देते, लिख दे रहे हैं यहां पे लास्ट में तथा, तथा में हो जाएगा कोसेक, सॉरी कोसेकेंट हो जाएगा कोसेकेंट, सेकेंट, थीटा, इसका संक्षिप्त रूप होगा कोसेक थीटा। हम रिपीट करेंगे, घबराइए मत, रिपीट करेंगे हम। चलिए समझा रहे हैं। साइन थीटा का संक्षिप्त रूप होता है साइन थीटा, कोसाइन थीटा का संक्षिप्त रूप संक्षिप्त रूप होता है कॉस थीटा, टेंजेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है टेन थीटा, कोटेंजेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है कॉट थीटा, सेकेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है सेक थीटा, कोसेकेंट थीटा का संक्षिप्त रूप होता है कोसेक थीटा। बहुत जरूरी है बाबू, यह बहुत जरूरी है, इसको याद रखिएगा, क्योंकि इससे क्वेश्चन बार बार मैट्रिक परीक्षा में पूछता है, इसका संक्षिप्त रूप और पूरा नाम, ठीक है ना, संक्षिप्त रूप और पूरा नाम, क्वेश्चन को उलट पुलट करके आपका मैट्रिक परीक्षा में क्वेश्चन डाला जाएगा, ठीक है, ध्यान देना है, कोई दिक्कत दिक्कत नहीं होगा क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं बाबू, चलिए उसके बाद बहुत ही जबरदस्त यहां पे पॉइंट देखने को मिलेगा, जो कि बहुत वीवीआई पॉइंट है। यहां पे अब आप लोग को पढ़ाया जाएगा, यहां पे ध्यान दीजिएगा, जैसे देख लो यहां पे स्टार में ले लेते हैं पहला पॉइंट, मान लीजिए यहां पे साइन, साइन थीटा, सॉरी यहां पे यन देना भूल गए, साइन थीटा। तो साइन थीटा का व्युत्क्रम, व्युत्क्रम साइन थीटा का व्युत्क्रम कोसेक थीटा होता है, कोसेक थीटा। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, यह बहुत वीवीआई पॉइंट है बाबू, बहुत वीवीआई पॉइंट है, इससे भी क्वेश्चन बार बार करता है। साइन थीटा का व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा, व्युत्क्रम का मतलब उल्टा, तो साइन थीटा का व्युत्क्रम कोसेक थीटा होता है। चलिए पॉइंट नंबर टू स्टार, यहां पे कॉस थीटा, कॉस थीटा का व्युत्क्रम, चलिए ऐसे हम दे रहे हैं, आप समझ जाइएगा क्या है। कॉस थीटा का व्युत्क्रम आपका होता है सेक थीटा। यहां पे पॉइंट नंबर थ्री स्टार थ्री, यहां पे टेन थीटा का व्युत्क्रम आपका कॉट थीटा होता है, कॉट थीटा। ध्यान दीजिएगा, यह बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट पॉइंट है बाबू, इसको ध्यान देना है। चलिए समझा रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। साइन थीटा का व्युत्क्रम अर्थात उल्टा कोसेक थीटा, ध्यान देना है। कॉस थीटा के व्युत्क्रम अर्थात उल्टा सेक थीटा, टेन थीटा के उल्टा कॉट थीटा। अगर इसको हम उल्टा कर दें, इसको उल्टा कर दें, अगर इसको उल्टा करेंगे तो यही ना चीज होगा जी। कोसेक थीटा के उल्टा साइन थीटा, अच्छा है साइन थीटा के उल्टा कोसेक थीटा, कॉस थीटा के उल्टा सेक थीटा, अच्छा है सेक थीटा के उल्टा कॉस थीटा, टेन थीटा के उल्टा कॉट थीटा, अच्छा है कॉट थीटा के उल्टा टेन थीटा।
कितना हूं अगर उलट पुलट करके देगा तो आपको घबराना नहीं है, आपको घबराना नहीं है, बेहिचक जवाब देना है बाबू, ठीक है। हमने क्या बताया, रिपीट कर दें एक बार और, क्या हाँ एक बार और रिपीट कर दें। चलिए, आप लोग के मन में होगा कि रिपीट कर दीजिए सर, चलिए रिपीट करते हैं। साइन थीटा के उल्टा पूछेगा तो कॉसेक थीटा, कॉस थीटा के उल्टा सेक थीटा, tan theta theta के उल्टा कॉट थीटा। अब उल्टा कर दो, कॉसेक थीटा के उल्टा पूछेगा तो साइन थीटा बताना है, सेक थीटा के उल्टा कॉस थीटा और कॉट थीटा थीटा के उल्टा tan theta. किसी को उलट पुलट करके उल्टा आप बता सकते हैं, व्युत्क्रम बता सकते हैं, व्युत्क्रम, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं अब, चलिए अब यहां पे हम बताने वाले हैं आप लोग को, देखिए यहां पर भी बहुत बढ़िया चीज बताने वाले हैं बाबू, ध्यान दीजिएगा, अपने ध्यान को भटकने मत दीजिए, अज अदम अपने नजर को इस बोर्ड में गड़ाए रखिए, ध्यान भटकना नहीं चाहिए बाबू, नहीं तो आप लोग का मिस्टेक होगा और मिस्टेक होगा तो क्वेश्चन में दिक्कत आने लगेगी, ठीक है, क्योंकि बहुत बढ़िया एकदम आसान तरीका से और एकदम विस्तार लेवल, कोई भी चीज हम छूटने नहीं देंगे, ध्यान दीजिए बोर्ड पे। चलिए यहां पे बाबू अगला पॉइंट हम बताने वाले हैं, ध्यान दीजिएगा बढ़िया से। देखो अब यहां पे मान लीजिए यहां पे सूत्र पूछेगा, क्या पूछेगा, सूत्र। यही यही एक दो तीन चार पांच छह त्रिकोणमितीय अनुपात हम बताए थे कितने होते हैं, छह होते हैं। अच्छा इसको हम मिटा दें, समझ में आ गया होगा, इसको पहले मिटाने मिटाने दीजिए। देखो तो हम सबसे पहले क्या बताए थे, त्रिकोणमितीय अनुपात कितने होते हैं, छह होते हैं। यहां पे आप लोगों को बता दिए थे, sine, cos, tan, cot, sec, cosec. तो इसका सूत्र देखिए क्या होता है बाबू, यहां पे त्रिकोणमितीय अनुपातों का सूत्र, त्रिकोणमितीय अनुपातों का सूत्र, त्रिकोणमितीय अनुपातों का सूत्र, तो त्रिकोणमितीय अनुपातों का सूत्र, तो यहां पे पहला त्रिकोणमितीय अनु, त्रिकोणमितीय अनुपात क्या था, साइन था, क्या था, साइन, साइन, और यहां पे कोण के रूप में थीटा हम लगा दे रहे हैं, तो इसका सूत्र हो जाएगा, पहला त्रिकोणमितीय अनुपात का सूत्र हो जाएगा बाबू लंब, हिंदी में हम लिख रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, लंब बट्टा कर्ण, लंब बट्टा कर्ण, ध्यान दीजिएगा। अब इसको हम देखिए संकेत में लिखे, अंग्रेजी अक्षर के संकेत में, तो लंब का संकेत होता है पी और कर्ण का संकेत एच होता है। ध्यान में आ, समझ में आ गया होगा। कहने का मतलब लंब को सूचित किया जाता है पी से और कर्ण को एच से, तो क्या यह नहीं हो सकते हैं? हो सकते हैं। आपका यहाँ पे हिंदी में भी सूत्र हम दिखा दिए और यहाँ पे इंग्लिश अक्षर के संकेत में भी सूत्र दिखा दिए, कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना दिक्कत। देखो पहला त्रिकोणमितीय अनुपात साइन थीटा होता है और पहला त्रिकोणमितीय अनुपात कहने का मतलब साइन थीटा का सूत्र हो जाएगा लंब बटा कर्ण बराबर पी बटा एच। यह हिंदी में सूत्र है और यह अंग्रेजी में संकेत में, समझ में आ गया होगा। चलो दूसरा नंबर में त्रिकोणमितीय अनुपात होता है क्या? कॉस हो जाएगा कॉस थीटा। इसका हिंदी में सूत्र हो जाएगा आधार, आधार और बट्टा कर्ण, आधार बट्टा कर्ण। चलिए संकेत में सूत्र हो जाएगा बी बट्टा एच, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए तीन नंबर में होता है टेन, टेन थीटा, इसका हिंदी में सूत्र हो जाएगा लंब और नीचे हो जाएगा आधार। चलिए संकेत में हो जाएगा आपका पी बट्टा बी। चलिए आगे चार नंबर में त्रिकोणमितीय अनुपात होता है कॉट, कॉट थीटा, तो हो जाएगा आधार को ऊपर कर दो, आधार को ऊपर कर दो और लंब को नीचे, यही आपका सूत्र हो जाएगा कॉट का, लंब नीचे। चलिए कोई दिक्कत नहीं। चलो अब बी को ऊपर कर दो और पी के नीचे कर दो, उल्टा कर दोगे सूत्र हो जाएगा कॉट का। पांच नंबर में सेक, सेक थीटा, इसका हिंदी सूत्र होता है, होता है आपका आधार, सॉरी होता है कर्ण, कर्ण बट्टा आधार, आधार संकेत में हो जाएगा एच बट्टा बी। चलिए जो आखिरी है छह नंबर में आखिरी त्रिकोणमितीय अनुपात वह होता है कॉसेक, कॉसेक थीटा। चलिए इसका हो जाएगा कर्ण आ बट्टा लंब, इसका संकेत में हो जाएगा एच बट्टा पी। चलिए सभी आप लोगों के सामने सूत्र मौजूद हो गया, सूत्र लिख दिए, ध्यान दीजिए। साइन थीटा का सूत्र होता है लंब बट्टा कर्ण बराबर पी बट्टा एच, दोनों सूत्र हैं हिंदी में और संकेत में। दूसरा कॉस थीटा का सूत्र होता है आधार बट्टा कर्ण बराबर बी बट्टा एच, ध्यान दीजिएगा। टैन थीटा का सूत्र होता है लंब बट्टा आधार बराबर पी बट्टा बी। कॉट थीटा का सूत्र होता है आधार बट्टा लंब बराबर बी बट्टा पी। सेक थीटा का सूत्र होता है कर्ण बट्टा आधार बराबर एच बट्टा बी। कोसेक थीटा का सूत्र होता है एच बट्टा पी, माने कर्ण बट्टा लंब अर्थात एच बट्टा पी। समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए क्या होता है, ध्यान दीजिए तो, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए। अच्छा साइन समझिए, साइन, साइन थीटा का, साइन थीटा का व्युत्क्रम क्या होता है, ध्यान दीजिए तो। साइन थीटा का व्युत्क्रम क्या होता है, कॉसेक ना, कॉसेक थीटा ना। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, अगर तीन गो सूत्र आपको याद रहेगा तो आपको तीन गो और माने छह सूत्र याद हो जाएगा। कैसे, तो हम समझा रहे हैं, देखिए तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अब कॉस थीटा के उल्टा क्या होता है, कॉस थीटा का उल्टा, उल्टा क्या होता है, सॉरी यहाँ पे कॉसेक होना चाहिए ना, कॉसेक थीटा। चलो अब देखो तो यहाँ पे कॉस थीटा का उल्टा क्या होता है, सेक थीटा, सेक थीटा। अब टैन, टैन थीटा का उल्टा क्या होता है, कॉट, कॉट थीटा। तो देखो तो पहले साइन थीटा का सूत्र क्या होता है, ध्यान दीजिए, देखो बढ़िया से, यहीं पे सभी खेल है। अच्छा इसको थोड़ा सा और लंबा कर देते हैं बाबू, नहीं तो नहीं समझ में आएगा, लंबा कर देते हैं, ध्यान दीजिए। साइन थीटा का उल्टा, ध्यान दीजिएगा, साइन थीटा का उल्टा होता है कॉसेक, कॉसेक थीटा, ध्यान दीजिएगा। अब बाबू कॉस, कॉस थीटा के उल्टा होता है क्या, सेक थीटा। अब देखो tan, tan theta, tan theta के उल्टा होता है क्या, कॉट थीटा, कॉट थीटा। तो बस आप साइन कॉस टैन यह तीनों याद रखिए ना, यह तो तीनों अपने आप हो जाएगा। देखिए कैसे, साइन थीटा का सूत्र क्या पाए हैं, पी बटा एच, पी बटा एच, ध्यान दीजिएगा। और कॉस थीटा का सूत्र क्या पाए हैं, बी बटा एच, सॉरी बी बटा एच, बी बटा एच। और टैन का क्या पाए हैं, टैन का क्या है, पी बटा बी, टैन का सूत्र पाए हैं पी बटा बी, ध्यान दीजिए तो। तो अब, अब हम जब जानते हैं कि साइन का उल्टा कॉसेक होता है, कॉस थीटा का उल्टा सेक थीटा और टैन थीटा का उल्टा कॉट थीटा, हम पहले कुछ मिनट पहले हम बताए थे, भूल गए हैं क्या? भूलिएगा मत, एक एक बात को छूटने मत दीजिए, एक एक हमारे बात को एक एक अपने दिमाग में रखिए बाबू, नहीं दिक्कत होगा, परेशानी आप लोग को बढ़ेगी। चलो तो हमने यही बताया, साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का उल्टा सेक और टैन का उल्टा कॉट। तो अब उल्टा कैसे करना है, देखो देखो यहां पे समझा रहे हैं उल्टा। उल्टा करने का मतलब नीचे वाला ऊपर कर देना है और ऊपर वाला नीचे। तो देख लो एच क्या है, एच नीचे है तो ऊपर चल जाएगा और पी क्या है, पी क्या है, ऊपर है तो नीचे आ जाए। तो देखिए मिलाइए तो यहां पे एच नीचे है तो ऊपर चला जाएगा और पी ऊपर है तो नीचे आ जाएगा। अब मिलाइए कोसेक थीटा का सूत्र मिलाइए, क्या है, एच बटा पी है, तो देखो तो यहाँ पे एच बटा पी निकल के आ गया। नहीं समझ में आया? समझ में आ गया होगा। अब देखो अब, अब कॉस का उल्टा सेक होता है तो सूत्र वो तो उल्टा हो जाएगा जी। अब एच को क्या करना है, एच को ऊपर कर देंगे और बी को नीचे। तो देख लो मिला लो, सेक थीटा का सूत्र क्या है, एच बटा बी, तो देखो तो एच बटा बी नहीं आ गया।
अब देखो यहाँ पे टैन थीटा का सूत्र क्या है, पी बटा बी है, तो इसका उल्टा करो तो, इसका उल्टा करो तो बी को ऊपर कर दो और पी के नीचे कर दो पी को, तो देखो तो क्या कॉट थीटा का सूत्र बी बटा पी नहीं निकल के आ गया, समझ में आया। तो अगर आप साइन कॉस और टैन यह तीने, केवल तीने गो त्रिकोणमितीय अनुपात का अगर सूत्र आपको याद रहता है तो आप उल्टा कर गए, इसको उल्टा कर देंगे ना तो कॉसेक का हो जाएगा, इसका उल्टा सेक का और इसका उल्टा देखो कॉट का हो जाएगा। समझ में आ गया? नहीं समझ में आया? एकदम समझ में आ गया होगा बाबू, क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं और हमारा पढ़ा हुआ स्टूडेंट बाबू कभी विफल नहीं होता उसका पढ़ाई, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ध्यान देते रहिएगा, अपना नजर बोर्ड में से भट-, भटकाइए मत, अपना जो नजर है बोर्ड में से हटाइए मत। बोर्ड में अभी ध्यान दीजिए, हम इसको हम मिटा रहे हैं बाबू, अभी बोर्ड में ध्यान दीजिए, इसको मिटा रहे हैं। नजर भटकी दुर्घटना घटकी, ठीक है। अगर ये नजर भटक गया आप लोगों का इधर उधर तो दुर्-, दुर्घटना घट जाएगा, ध्यान दीजिए इधर। अब देखो बाबू इधर, अब देखो इधर तो क्या करने वाले हैं। चलिए आपके सामने बढ़िया चीज, अब देखिए तो देखिए कैसे इसको याद करेंगे, ध्यान दीजिएगा। देखो कैसे याद करेंगे, देखो हम यहां पे साइन, साइन थीटा का सूत्र होता है पी बटा एच, कॉस का होता है, कॉस थीटा का सूत्र होता है बी बटा एच, टेन का होता है, टेन थीटा का सूत्र होता है पी बटा बी, सेक का होता है, सेक थीटा का होता है एच बटा बी, और कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा का होता है एच बटा पी। ध्यान दीजिए। अब इसको कैसे हम याद करें, इसको कैसे हम याद रखेंगे। मान लीजिए बाय the way अगर कभी भूल गए, बाय the way मान लीजिए कभी अचानक इस सूत्र को भूल गए, परीक्षा में गए और सूत्र अचानक भूल गया, तो हम कैसे याद करेंगे इसको? तो एक ट्रिक है बाबू, ध्यान दीजिए। यहाँ पे इस सूत्र को याद करने का ट्रिक देखिए, यहाँ पे ट्रिक देखो, ट्रिक कैसे याद करेंगे, देखिए यहां पे कर देंगे, ध्यान दीजिएगा। देखो यहां पे ध्यान दीजिएगा क्या हम लिख रहे हैं, ध्यान दीजिए। दो गो, अ, दो गो ट्रिक बताएंगे बाबू। देखो यह पहला ट्रिक, पहला ट्रिक याद रखिएगा और दूसरा दो गो ट्रिक बताएंगे, ध्यान दीजिए।
ध्यान दीजिए, इसको समझना है, इसको समझना है, बस यही कर लेना है आपको। पहला ट्रिक में रखना है पी बी पी, माने पी बी पी, और यहाँ पे नीचे है एच एच बी, ध्यान देना है। यह पहला ट्रिक है बाबू याद रखने का, यह छह सूत्र को याद रखने का ट्रिक है बाबू, यह सौ छह सूत्रों को याद करने का ट्रिक। अच्छा एक चीज छोड़ दिए हैं यहाँ पे, छ-, चार में होता है कॉट, कॉट थीटा, इसका होता है आपका बी बटा पी, और उसके बाद होता है पांचों में सेक, सेक थीटा, इसका होता है एच बटा बी, और लास्ट में होता है कॉसेक, यही ना होता है। चलिए कॉसेक थीटा, इसका होता है क्या, एच बटा पी होता है। चलिए यही छह गो त्रिकोणमितीय अनुपात का सूत्र होता है। अब इस छह गो को बाई मान लीजिए कभी हम भूल गए तो कैसे हम याद रखेंगे, किस ट्रिक को हम याद रखेंगे कि हम एकदम सूत्र हम, अ, बना लें। तो देखिए क्या यहाँ पे ध्यान दीजिए, पी बी पी और यहाँ पे नीचे एच एच बी, कहने का मतलब इसको क्या कहेंगे, देखो पी के मतलब अगर हम हिंदी शब्द निकाले हिंदी में, इसको चलो इसको हम हिंदी में करें तो पी का मतलब अगर हम ले लें पाकिस्तान, और बी का मतलब भूखा, और पी का मतलब पड़ा, कहने का मतलब पाकिस्तान भूखा पड़ा, पाकिस्तान भूखा पड़ा। <laughs> ध्यान दीजिएगा हिंदी शब्द, पी का मतलब पाकिस्तान, बी का मतलब भूखा, और पी का मतलब पड़ा, तो पाकिस्तान भूखा पड़ा, और एच का मतलब हिंदुस्तान, दूसरा एच का मतलब हरा, और बी का मतलब हरा, कहने का मतलब हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक है, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, इस प्रकार का ट्रिक याद रख लीजिए बाबू, यह सूत्र आप जिंदगी भर, जिंदगी भर नहीं भुलाएंगे, जन्मों जन्मों तक याद रहेगा यह सूत्र बाबू। अगर यह ट्रिक्स अगर आप अपनाएंगे तो यह सूत्र अपने आप जन्मों जन्मों तक याद रहेगा। चलो कहिएगा बाबू, यहां से देखो ट्रिक, देखो ट्रिक क्या है, बहुत बढ़िया ट्रिक है बाबू, बहुत मजेदार ट्रिक है बाबू। कहने का मतलब यहां पे देखो कैसे पढ़ेंगे हिंदी में, हिंद पाकिस्तान भूखा पड़ा हिंदुस्तान हरा भरा, पाकिस्तान भूखा पड़ा हिंदुस्तान हरा भरा, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत होगा। देखो ध्यान दीजिए क्या कर रहे हैं, यह समझ में आ गया होगा, पाकिस्तान भूखा पड़ा और हिंदुस्तान हरा भरा। ठीक है, चलो तो देखो तो पी बट्टा एच किसका सूत्र है, किसका सूत्र है, यह किसका सूत्र है, साइन थीटा का। देखो तो, देखो तो पी बट्टा एच कहने का मतलब देखो पी बट्टा एच किसका सूत्र मिल गया, साइन थीटा का। देखो तो, देखो तो मिल गया। अब देखो यह दूसरा, दूसरा देखो, दूसरा, दूसरा देखो, बी बटा एच देखो कॉस थीटा का मिल गया। अब देखो तीसरा पी बटा बी किसका मिल गया, देखो तो टाइन थीटा का मिल गया। तो बाबू पी बटा एच साइन थीटा का सूत्र मिल गया, बी बटा एच कॉस थीटा का सूत्र मिल गया और पी बटा बी टाइन थीटा का सूत्र मिल गया। अब इसी को हम उल्टा कर दें, इसी को उल्टा, इसी को उल्टा, तो उसको उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसको उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, एच एच ऊपर हो जाएगा, एच बी ऊपर, और ऊपरा के नीचे हो जाएगा, ऊपरा के नीचे तो हो जाएगा पी बी पी। कहने का मतलब यहां पे क्या था, यहां पे था पाकिस्तान भूखा पड़ा, हिंदुस्तान हरा भरा। अब हिंदुस्तान हरा भरा ऊपर चला गया और पाकिस्तान भूखा पड़ा नीचे आ गया। तो देखो तो, देखो तो, देखो तो एच बट्टा पी किसका सूत्र है, कॉसेक थीटा का, और बी बट एच बट्टा बी किसका सूत्र है, सेक थीटा का, और बी बट्टा पी किसका सूत्र है, कॉट थीटा का। कोई दिक्कत दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है, दिक्कत नहीं हुआ होगा क्योंकि Bhirgunath sir आप लोग को पढ़ा रहे हैं। देखो बाबू, हिंदू पाकिस्तान भूखा पड़ा, हिंदुस्तान हरा भरा, इससे साइन कॉस टेन का सूत्र मिल गया। हिंदुस्तान हरा भरा, पाकिस्तान भूखा पड़ा, इसका तीन गो सूत्र कॉसेक सेक और कॉट का मिल गया। कोई दिक्कत दिक्कत नहीं हुआ होगा। चलिए इसको हम मिटाते हैं। पहला ट्रिक समझ में आ गया होगा। चलिए दूसरा ट्रिक ट्रिक हम बता रहे हैं, ध्यान दीजिए, दूसरा ट्रिक हम बता रहे हैं आप लोग को बाबू। दूसरा ट्रिक देखो, दूसरा ट्रिक क्या है, ध्यान दीजिएगा दूसरा ट्रिक। चलिए ट्रिक नंबर दो, यहां पे हो जाएगा पी पी बी पी, यहां पर हो जाएगा एच एच बी। ध्यान दीजिए दूसरा ट्रिक। अब देखो इसको क्या लेना है, ध्यान दीजिए क्या लेना है। पी बी पी बट्टा एच एच बी, इसको हम कहेंगे पंडित बदरी प्रसाद। कहने का मतलब पी से पंडित, बी से बदरी और पी से प्रसाद। तो कहेंगे पंडित पं, पंडित बदरी प्रसाद, और एच एच से मतलब हर हर, एच का मतलब हर, और इस एच का मतलब दूसरा का एच का मतलब हर, और बी का मतलब बोल। कहने का मतलब हर हर बोल, हर हर बोल। समझ में आ गया? अच्छा समझ में आ गया होगा, कैसे नहीं समझ में आएगा, Bhirgunath sir पढ़ा रहे हैं, एकदम समझ में आ गया, आ जाएगा। चलो ध्यान दीजिए, तो इसको हम कहेंगे पंडित बदरी प्रसाद हर हर बोल। सुनो बाबू लोग, पंडित बदरी प्रसाद हर हर बोल। चलो बोल लिए क्या? चलो देखो, पी बटा एच साइन का सूत्र, बी बटा एच कॉस का सूत्र, पी बटा बी टेन का सूत्र, समझ में आ गया ना। चलो इसको उल्टा करो, एच एच बी बटा पी बी पी, चलो इसका उल्टा कर दिए, इसका उल्टा, इसको उल्टा करो, उल्टा करो इसका, क्योंकि त्रिकोणमितीय अनुपात उल्टा तो सूत्र हो तो उल्टा होगा जी। चलो अब हो जाएगा यहाँ पे हर हर बोल पंडित बद्री प्रसाद, अरे हर हर बोल पंडित बद्री प्रसाद, देख लो एच बट्टा पी कौसेक का सूत्र, एच बट्टा बी सेक का सूत्र, और यहाँ पे बी बट्टा पी कॉट, कॉट का सूत्र। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत हुआ होगा। चलिए यहीं पे अपना पहला क्लास समाप्त करते हैं बाबू, मिलते हैं कल अगला क्लास में। धन्यवाद।